Akhilesh Yadav के चहेते Faizabad के सपा सांसद awadhesh prasad को बड़ा झटका लगा है, जब सामूहिक gang rape के आरोपी moid khan और उसके नौकर राजू को लेकर पीड़िता के भ्रूण की DNA रिपोर्ट सामने आई थी, तो उस समय पीड़िता के भ्रूण का DNA moid khan से न मिलकर राजू के DNA से मैच हुआ था। तो इस पर सपा सांसद awadhesh prasad की ओर से इस पर बड़ा बयान दिया गया था। उन्होंने भाजपा और खासकर योगी सरकार को घेरते हुए कहा था, भाजपा मुसलमान होने के कारण moid khan को बदनाम करना चाहती थी, इसलिए इस मामले को उठाया गया। भाजपा सरकार मुस्लिम विरोधी है, दलित विरोधी है, संविधान और गरीब विरोधी है। हमारे नेता akhilesh yadav को पहले भी शक था, इसलिए उन्होंने DNA टेस्ट की मांग की थी और उन्होंने कहा था moid khan बड़ी उम्र का है, भला वो ऐसा कैसे कर सकता है। और अब सच सामने आ गया है। लेकिन बातों बातों में awadhesh prasad जी शायद तथ्यों को थोड़ा भूल गए हैं, क्योंकि उन्हीं के नेताजी ने कहा था कि moid khan की उम्र ज्यादा है, तो ऐसे में लाजमी है कि DNA कम उम्र के व्यक्ति से ही मैच होगी और हुआ भी यही। यहां तक कि मेडिकल साइंस से जुड़े विशेषज्ञों के अनुसार भी यदि एक आरोपी 70 वर्ष का है और दूसरा 25 वर्ष का, तो युवा आरोपी से DNA मैच होने की संभावना अधिक होती है। अतः DNA रिपोर्ट में moid khan का नाम नेगेटिव आने से वो कदापि दोषमुक्त नहीं हो जाता, बल्कि सांसद महोदय को झटका अब किसी और बात से भी लगा है और ये झटका दिया है Allahabad high court की लखनऊ खंडपीठ ने। कैसे, तो आइए बताते हैं विस्तार से इस पूरे मामले को। नमस्कार, मैं हूं अखिलेश पांडे और आप देख रहे हैं capital tv uttar pradesh. दरअसल वो ayodhya जो अब BJP के लिए बदलापुर बन चुकी है, उसी ayodhya के bhadarsa में एक नाबालिग 12 वर्षीय दलित युवती से सामूहिक रेप करने, उसका वीडियो बनाने और उस वीडियो के आधार पर बार-बार उसके शरीर से खेलने और उसकी आत्मा को छलनी करने, अर्थात बार-बार उसका रेप करने का कुकृत्य samajwadi party का bhadarsa नगर अध्यक्ष और उसका नौकर करता रहा। महज 12 वर्ष की उम्र, न दुनिया की समझ और न ही दुनियादारी की समझ। जब तक दुनियादारी की समझ आती तब तक उसे इतना गहरा जख्म मिल गया जिसकी टीस का दर्द शायद ही कभी कम हो सकेगा। और पीड़िता की इस हालत का पता भी तब चला जब वो मासूम 2 महीने की गर्भवती हो गई। इसके बाद मामला जब गांव वालों की जानकारी में आया तो लोग Faizabad के नवनिर्वाचित सपा सांसद awadhesh prasad के रसूखदार नेता व bhadarsa नगर अध्यक्ष moid khan और उसके नौकर राजू की इस काली कारस्तानी का काला चिट्ठा खोलने के लिए पुलिस के पास गए और मामला जब पुलिस के पास पहुंचा तो पुलिस सहित प्रशासन और खुद cm yogi आदित्यनाथ ने भी इसका संज्ञान लिया। आरोपी को शासन के कहने पर पुलिस ने गिरफ्तार किया, वरना bhadarsa पुलिस कई सालों से विभिन्न मामलों को लेकर केस दर्ज होने के बावजूद भी आरोपी सपा नेता की गिरफ्तारी नहीं कर सकी थी, लेकिन अंततः उसकी गिरफ्तारी हुई और इसके साथ ही उस पर लगे उन आरोपों की भी फाइल खुलकर सामने आई जिसको उसने अपने रसूख के चलते दबवा कर रखा था। दरअसल bhadarsa के सपा नगर अध्यक्ष moid khan पर सिर्फ 12 वर्षीय नाबालिग दलित युवती से बार-बार रेप करने का ही आरोप नहीं है, बल्कि अवैध रूप से गरीबों व सरकारी जमीनों पर कब्जा करने और साथ ही दंगे फैलाने का भी उस पर आरोप है। जी हां, आपको बता दूं कि आज से लगभग 12 साल पहले 24 अक्टूबर 2012 को bhadarsa में दुर्गा पूजा जुलूस के दौरान सांप्रदायिक दंगा हुआ था, जिसके कारण भोला गुप्ता नाम के एक व्यक्ति की हत्या कर दी गई थी। वहीं सपा के इस नेता यानी moid khan और मोहम्मद अहमद पर इस दंगे को भड़काने का और हत्या करने का आरोप भी लगाया गया था। हालांकि मोईद को एफआईआर के बाद जेल भेज दिया गया था, लेकिन उसका प्रभाव इतना अधिक था कि लोग बताते हैं कि bhadarsa पुलिस चौकी उसके घर से ही चलती थी। हालांकि स्थानीय लोगों ने यह भी दावा किया कि पुलिस चौकी वास्तव में मोईद के घर में नहीं बल्कि उसके एक करीबी सहयोगी की संपत्ति पर थी। वहीं साल 2012 में ही मोईद खान यानी moid khan जो सपा का नेता है, उसको samajwadi party ने bhadarsa से पार्टी का नगर अध्यक्ष बना दिया था और इसी पद पर रहते हुए उसने 12 वर्षीय नाबालिग दलित युवती से अपने नौकर के साथ मिलकर कई बार दुष्कर्म किया। उस पर आरोप लगते हैं कि अहमद के संरक्षण में ही मोईद ने सरकारी और गरीब लोगों की जमीनों पर कब्जा करना शुरू किया था। जब उसकी गिरफ्तारी हुई तब सभी मामले धीरे-धीरे खुलकर सामने आने लगे, जिसके चलते प्रशासन ने उस पर तगड़ी कार्रवाई की। उसके अवैध निर्माणों को ध्वस्त कर कई जमीनों को कब्जा मुक्त कराया गया। वहीं फिलहाल आरोपी जेल में बंद है और उस पर मुकदमा चल रहा है। वहीं 2 महीने की गर्भवती 12 वर्षीय नाबालिग पीड़ित दलित युवती को कोर्ट ने गर्भपात कराने की अनुमति दे दी थी, जिसकी वजह से उसका गर्भपात करा दिया गया था। इस दौरान moid khan ने Allahabad high court के लखनऊ खंडपीठ में अपनी जमानत याचिका दाखिल की थी, जिसको लेकर उच्च न्यायालय ने नाबालिग पीड़िता युवती के भ्रूण के DNA की जांच रिपोर्ट अदालत में पेश करने का आदेश दिया था। जब रिपोर्ट पेश की गई तो नाबालिग युवती के भ्रूण का DNA सपा नेता moid khan से न मैच होकर उसके नौकर राजू से मैच करने लगा। इसी रिपोर्ट को लेकर सपा प्रमुख akhilesh yadav के चहेते बने Faizabad के सपा सांसद awadhesh prasad ने दलितों की जमीन हड़पने, सरकारी जमीनों पर कब्जा करने, दंगे फैलाने, हत्या करने और gang rape जैसे घिनौने काम को अंजाम देने वाले आरोपी का पक्ष लेते हुए उसे धार्मिक चोला पहनाकर सिर्फ ये साबित करने की कोशिश की कि वो निर्दोष है और भाजपा सरकार सिर्फ और सिर्फ मुसलमान होने के नाते ही उसे फंसा रही है।
शायद सांसद महोदय ने सिर्फ जाति और धर्म के चश्मे से ही खुद भी राजनीति में अपनी कुर्सी हासिल की है और इसी वजह से वो एक आरोपी को तथ्यों के आधार पर सही या गलत साबित नहीं कर रहे हैं, बल्कि उसे सिर्फ धर्म के चश्मे के आधार पर ही देख रहे हैं और उसी की वजह से उसे निर्दोष बता रहे हैं। बहरहाल आपको बता दूं कि सपा सांसद awadhesh prasad के करीबी माने जाने वाले इस gang rape के आरोपी सपा नेता moid khan को high court ने बड़ा झटका दे दिया है। जी हां, Allahabad High Court की लखनऊ खंडपीठ ने gang rape के आरोपी सपा नेता moid khan की जमानत याचिका को खारिज कर दिया है और साथ ही निचली अदालत को यह आदेश भी दिया है कि इस मामले की सुनवाई की जाए और वो भी हर रोज। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि सुनवाई के दौरान कोर्ट ने पाया कि आरोपी की ओर से मामले में छानबीन के दौरान पीड़िता और उसके परिवार पर दबाव बनाया गया था कि वो इस मामले में सुलह कर लें। इसको लेकर कोर्ट ने कहा था कि आरोपी राजनीति से जुड़ा हुआ है और पीड़िता का परिवार आर्थिक रूप से कमजोर है, जिसके चलते अभियुक्त के द्वारा जांच में हस्तक्षेप किया जा सकता है। इसको लेकर कोर्ट ने ayodhya एसएसपी को ट्रायल के दौरान पीड़िता को पर्याप्त सुरक्षा देने को कहा है, जिससे इन पर बयान के दौरान दबाव न बनाया जा सके। वहीं गौरतलब है कि दोनों आरोपी moid khan और राजू ने पीड़िता के साथ हुई घटना का वीडियो बनाकर उसे ब्लैकमेल किया था। जिस मोबाइल से वीडियो बनाया गया था उसे पुलिस ने जब्त कर लिया है और फॉरेंसिक जांच के लिए भेज दिया गया है और कोर्ट ने कहा है कि मोबाइल फोन की फॉरेंसिक जांच कर रिपोर्ट चार हफ्ते में तैयार की जाए। यानी देखा जाए तो साफ तौर पर gang rape के आरोपी सपा नेता moid khan की जमानत याचिका को खारिज कर दिया गया है, लेकिन इसके साथ ही उसे थोड़ी सी राहत भी कोर्ट ने दी है। कोर्ट ने कहा है कि आरोपी moid khan चार हफ्ते और पीड़िता की गवाही होने के बाद नए सिरे से अपनी जमानत याचिका फिर से दाखिल कर सकता है। गौरतलब है कि moid khan जो सपा का नगर अध्यक्ष है, उसको लेकर samajwadi party यही कह रही है कि ये एक राजनीतिक षड्यंत्र है और कोर्ट में आरोपी के वकील ने भी अदालत को यही कहा कि moid khan को राजनीतिक कारणों से गलत फंसाया जा रहा है, लेकिन कोर्ट ने सभी तथ्यों को देखते हुए आरोपी moid khan की जमानत याचिका खारिज कर दी। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यूपी में विधानसभा के उपचुनाव होने वाले हैं और ऐसे में ayodhya की milkipur विधानसभा सीट जो सबसे अधिक चर्चा का विषय बनी हुई है और साथ ही भाजपा खासकर cm yogi आदित्यनाथ के लिए प्रतिष्ठा का सवाल बनी हुई है, उसी सीट पर साल 2022 के विधानसभा चुनाव में सपा के awadhesh prasad ने जीत दर्ज की थी, लेकिन 2024 के लोकसभा चुनाव में Faizabad से awadhesh prasad के सांसद बनने के चलते milkipur सीट रिक्त हुई थी और इसी सीट पर सपा को सर्वाधिक वोट भी मिले थे, जिसके चलते उसे Faizabad की संसदीय सीट जीतने में कामयाबी मिली थी। वहीं bhadarsa gang rape केस के मामले के सामने आने और उस पर शासन और प्रशासन की ओर से की गई कार्यवाहियों के चलते यहां भाजपा का ग्राफ बढ़ा है, भाजपा के वोटर्स का ग्राफ बढ़ा है।
ऐसे में samajwadi party के खेमे में काफी तेज हलचल है और खबर यह भी है कि milkipur सीट पर पिता की विरासत संभालने के लिए samajwadi party Awadhesh Prasad के बेटे अजीत प्रसाद को ही प्रत्याशी बनाने की योजना बना सकती है। इसके चलते awadhesh prasad अपने बयानों की तेजी यहां बनाए हुए हैं। हालांकि आपको यहां यह भी बता दूं कि अजीत प्रसाद पर अपहरण कर मारपीट करने और पीड़ित को जान से मारने की धमकी दिए जाने के संबंध में पुलिस ने भी एफआईआर दर्ज की हुई है और इस वजह से उनकी मुश्किल भी बढ़ी हुई है। ऐसे में बेटे के फंसे हुए पांव को निकालने और milkipur सीट पर परिवार का कब्जा बनाए रखने के लिए awadhesh prasad लगातार बयानबाजियां कर रहे हैं। फिलहाल high court द्वारा आरोपी सपा नेता moid khan की जमानत याचिका रद्द किए जाने और milkipur विधानसभा सीट के चुनावी समीकरण और चुनावी रण के बारे में आप सभी दर्शकों का क्या कुछ कहना है, हमें अपने कमेंट्स के जरिए जरूर बताइएगा। बहरहाल अभी के लिए अनुमति दीजिए, फिर मुलाकात होगी किसी और विषय, किसी और मुद्दे के साथ। तब तक के लिए जुड़े रहें capital TV uttar pradesh के साथ। धन्यवाद, नमस्कार।